नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल firstinvestment पे। एंड आज हम बात करने वाले हैं म्यूचुअल फंड्स के बारे में। So yes guys, mutual funds का हम लोग देख रहे हैं, स्कोप है, डेफिनेटली है, बट आप लोगों को मैंने देखा है कि बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है कि किस तरीके से आप म्यूचुअल फंड्स को बाय करें। सो groww app ने एक बिल्कुल सिस्टमैटिक फॉर्म में लेकर आया है, एक बहुत ईजी फॉर्म में लेकर आया है कि आप groww app को कैसे बाय कर सकते हैं। सो groww app के थ्रू आप म्यूचुअल फंड्स को कैसे बाय करेंगे, कौन से पॉपुलर फंड्स हैं, हाई रिटर्न अगर आपको चाहिए, टैक्स सेविंग फंड्स में आपको ट्रेड करना है, अगर आप एफ डी पे अपने मनी को डिपॉजिट करते हैं बट आप चाहते हैं कि मुझे उससे अच्छा रिटर्न चाहिए, तो कौन से म्यूचुअल फंड्स पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको एक सिंगल स्क्रॉल के अंदर प्रोवाइडेड है। सो let's move and आपको म्यूचुअल फंड्स का जब आप ओपन करेंगे groww app को तो आपको इस तरीके का एक इंटरफेस दिखेगा। You have to click on the mutual funds इस तरीके से, एंड आपको यहाँ पर एक पूरा सिस्टमैटिक प्लान शो कर जाएगा। सो, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, सबसे टॉप पे आपको दिख रहा होगा पॉपुलर फंड्स, जो कि पॉपुलर फंड्स है जो हमें फाइव की रेटिंग है। अगर हम फाइव स्टार्स की रेटिंग की बात करें, रिटर्न्स बहुत अच्छा देते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक तो आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल है, एक्सिस ब्लू चिप फंड है, निप्पॉन इंडिया फार्मा फंड है। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो कलेक्शन साइड पे आप बहुत सारे वेरियस फैक्टर्स के ऊपर भी म्यूचुअल फंड्स को में इन्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि high return, tax saving, better than F D, top companies, S I P अगर आप पाँच सौ रुपये से स्टार्ट करना चाहते हैं सो उसके लिए भी आपको यहाँ पर प्रोवाइडेड है। फॉर एग्जांपल अगर आप लोगों ने कहीं और पर एस I P start कर रखी है, म्यूचुअल फंड्स पे कर रखा है, तो आप यहाँ पर भी शिफ्ट कर सकते हैं। सो ये बहुत ईजी कंसेप्ट है। सो फॉर एग्जांपल मैं ऑल म्यूचुअल फंड्स पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मैं अपने हिसाब से म्यूचुअल फंड को सेलेक्ट करना चाहता हूँ। सो आप मैं फिल्टर पे क्लिक करूँगा, फिल्टर एंड सॉर्ट पे, तो आप कर आपको मल्टीपल म्यूचुअल फंड्स शो कर जाएंगे। ठीक है, अगर आप कैटेगरी वाइज देखना चाहते हैं कि मैं डेप्ट स्कीम के अंदर इन्वेस्ट करना चाहता हूँ या फिर मैं इक्विटी के अंदर करना चाहता हूँ, अगर आप दोनों के अंदर करना चाहते हैं डेप्ट एंड इक्विटी के अंदर, तो आप हाइब्रिड को सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, आप रेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आप फाइव स्टार रेटिंग या फोर स्टार रेटिंग प्लस पे क्लिक कर सकते हैं। रिस्क पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आप अपने हिसाब का रिस्क भी सेलेक्ट खुद कर सकते हैं। अवेलेबल टू इन्वेस्ट मतलब अगर आप एस I P करना चाहते हैं या अगर आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो वो भी आप अपने इसके थ्रू कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल ये सब लोग हम लोगों ने सिंपल सॉर्ट करते हैं। ठीक है, चलिए कैटेगरी की तरफ बढ़ते हैं and let's select hybrid. Hybrid के अंदर मैं एग्रेसिव फंड में जाना चाहूँगा, रेटिंग में फाइव स्टार सेलेक्ट करना चाहूँगा, रिस्क में मॉडरेटली मॉडरेटली हाई में रखना चाहूँगा, इन्वेस्ट में वन टाइम ही एस I P करना चाहता हूँ। Let's apply. जब अप्लाई करा तो पता चला कि Kotak equity hybrid direct fund है एंड ये बहुत बढ़िया है। ठीक है, अब यहाँ पे क्लिक करेंगे, फॉर एग्जांपल हम लोगों ने सेलेक्ट करा ना, हमें ये पसंद आया, ठीक है। हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर जो रिटर्न दे रहा है that is the fourteen percent return, ठीक है। एंड हम लोगों ने प्रीवियस देखा था जो पॉपुलर फंड्स था, वहाँ पर हम लोगों ने देखा था कि आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल हम लोगों को अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न दे रहा है। So let's click on that. अगर आप इसका चार्ट देखेंगे तो आप देख सकते हैं थ्री ईयर रिटर्न बहुत ऊपर है, that is twenty eight percent. Let's move to one year return कितना प्रोवाइड करा है। One year return eighty five percent provide करा है। So I think it's good. Five year return twenty two percent, it's good. N A V की बात करते हैं आप, एन ए वी यहाँ पर आपको शो कर रहा होगा चार्ट से थोड़ा सा नीचे आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड में one one three. So N A V क्या होता है, नेट एसेट वैल्यू होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप कोई भी शेयर को परचेज करते हैं तो आप लोग देखते हैं कि जो भी शेयर आप जिस प्राइस पे परचेज करते हैं वो प्राइस जो होता है वैसे ही म्यूचुअल फंड्स का ये प्राइस होता है एन ए वी। इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बाद में बना दूंगा डेफिनेटली, ठीक है। आप देख सकते हैं रेटिंग है फाइव की, फाइव स्टार्स की रेटिंग प्रोवाइडेड है। फंड साइज भी फोर्टीन हंड्रेड ट्वेल्व करोड़ का है। अब आप इसको थोड़ा स्टडी करना चाहते हैं कि ये फंड में एक्चुअल में हमें क्या क्या प्रोवाइडेड है, थोड़ी डेप्थ एनालिसिस करना चाहते हैं। So don't worry, simple scroll के अंदर आपको एवरीथिंग is here. आप रिटर्न्स पे क्लिक करेंगे, आप रिटर्न्स चेक कर सकते हैं कि इस फंड का रिटर्न कितना था one year, three year, five year का। इस फंड के अंदर जो कैटेगरी है, जो इस कैटेगरी का ये फंड है, उस कैटेगरी का रिटर्न क्या था, क्या उसको एक्सीड करा या नहीं करा, वो भी सारी चीज़ें हैं। प्रो एंड कॉन्स भी चेक कर सकते हैं कि क्या प्रोज हैं क्या कॉन्स हैं इसके, ठीक है। रिटर्न कैलकुलेटर भी आप चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप एस I P calculator हैं, अगर आपको एस I P करनी है, सो आप चाहते हैं कि मैं every month five thousand rupees invest करना चाहता हूँ, ठीक है। सो आप सीधा फाइव थाउजेंड पे ले आएंगे ऐसे। सॉरी, हम चलते हैं कि फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड हम इन्वेस्ट करना चाहते हैं फॉर फाइव ईयर्स। सो अगर आप five thousand six hundred rupees five years तक हर मंथ इन्वेस्ट करते हैं तो वो पाँच साल बाद आपका जो प्रॉफिट होगा जो आपका बन जाएगा पर एनम के हिसाब से, that is five lakh seventy eight thousand rupees, ठीक है। सो वहाँ पर आपको कैलकुलेटर भी इनबिल्ड मिलता है। आप थोड़ा नीचे आएंगे तो पीयर कंपैरिजन भी कर सकते हैं कि इसके अकॉर्डिंग और भी पीयर्स को आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो कौन से कौन से टैक्सेस लगते हैं, कौन से एक्सपेंस रेशियोज होते हैं, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा देता है। कौन से स्टॉक्स सबसे ज़्यादा होल्ड करे हुए हैं, जिस पे सबसे ज़्यादा होल्डिंग्स हैं, वो भी आपको इधर प्रोवाइडेड होती हैं, आप देख सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप कितनी कर सकते हैं, मैक्सिमम कितनी कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। firstinvestment जो आपकी मिनिमम होनी चाहिए that is thousand rupees, five thousand rupees. Second minimum investment thousand rupees होनी चाहिए एंड मिनिमम एस I P आप हंड्रेड रुपीज़ तक भी कर सकते हैं।
ठीक है। सो आप लोगों ने पूरी एनालिसिस कर ली। अब आप लोगों को ये पर्टिकुलर जो फंड है आपको बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है एंड आप स्टार्ट करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं मंथली एस I P करना चाहता हूँ, मैं वन टाइम इन्वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ। मैं एक जॉब करता हूँ एंड जॉब में जो मुझे सैलरी मिलती है मैं उसमें से कुछ इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। सो मैं मंथली एस I P पे क्लिक करूँगा। मंथली एस I P पे क्लिक करते ही आपको यहाँ नीचे दिख रहा होगा एस I P date, तो यानी कि सिक्सटीन्थ ऑफ एवरी मंथ को यहाँ पर मेरी एस I P जाएगी, जो भी मैं एस I P पे करना चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट करना चाहता हूँ, थाउजेंड रुपीज़ की फर्स्ट इंस्टॉलमेंट मैं पे करना चाहता हूँ। सो मैं सीधा थाउजेंड रुपीज़ टाइप करूँगा, मैं इन्वेस्ट now पे क्लिक करूँगा। मैं जैसे ही इन्वेस्ट now पे क्लिक करता हूँ आप देख सकते हैं ये ऑर्डर जो है वो मेरा प्रोसेस हो रहा है एंड ऑर्डर जो था वो प्लेस हो चुका है। उसके बाद जो I C I C I Prudential mutual funds हैं वो ऑर्डर प्लेस कर देते हैं एंड उसके बाद ऑटोमेटिकली हमारा सेटअप हो चुका है। मैं ऑलरेडी बाय कर चुका हूं। अब उसके बाद जैसे ही आप बाय करेंगे आपके पास ऑप्शन आएगा सेटअप ऑटो पे का, मतलब ऑटोमेटिकली आपके demataccount से हर मंथली वो सबमिट होती रहेगा। सो यहाँ पर आपके लिए सारी चीज़ें एप्लीकेबल है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली आपका यहाँ पर जो फंड है thousand rupees every month deduct होते रहेगा। ठीक है। सो let's click submit पे क्लिक करते हैं। सबमिट पे अगर आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका ये वन टू पेमेंट लेगा, आपको थोड़ी बहुत अपना सिक्योरिटी डालना पड़ेगा एंड उसके बाद वो कंफर्म हो जाएगा। ठीक है। सो यहाँ पर आपको बहुत easy way within a minute आप एनालिसिस करके विद इन अ मिनट आप यहाँ पर अपने उसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं एंड म्यूचुअल फंड्स को आप कर सकते हैं। ठीक है। सो यहाँ पर आपका पूरा का पूरा सिस्टम आ चुका है। म्यूचुअल फंड अभी इन प्रोग्रेस है because मैंने ऑटो पे पे अभी नहीं किया हूँ। सो आप ऑटो पे कर सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा सफिशिएंट होता है। क्या होता है कि आप बार बार भूल जाते हैं एस I P पे करना, तो आपका ऑटो पे आपके लिए मदद कर देगा कि ऑटोमेटिकली ही वो आपके थ्रू आपके म्यूचुअल फंड्स पे मंथली एस I P कर पाएगा। ठीक है। तो यहाँ तक ही थी हमारी एनालिसिस। अब आप म्यूचुअल फंड्स पे दोबारा जा सकते हैं। आपको कोई और फंड आ, पसंद आता है तो आप कोई और फंड पे ट्रेड कर सकते हैं। एंड अगर आप चाहते हैं मुझे बढ़िया फंड चाहिए तो आप फिल्टर एंड सॉर्ट पे क्लिक करके अपने हिसाब का फंड सेलेक्ट कर सकते हैं। सो I hope इस video में मैंने आपके सारे पॉइंट्स को क्लियर कर दिया होगा। प्रीवियस मैंने और भी वीडियोस बना रखे हैं जिस पे स्टॉक्स को कैसे बाय या सेल करना है डिलीवरी इंट्राडे पे, और हम लोगों के चार्जेस क्या पे करने पड़ते हैं, हम लोगों को हिडन चार्जेस, चाहे म्यूचुअल फंड्स बाय कर रहे हो, यूएस स्टॉक्स बाय कर रहे हो, चाहे स्टॉक्स को बाय कर रहे हो। तो ये सारी चीज़ों के वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, आप जाके देख सकते हैं, आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड हो जाएंगी। तो चलिए मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।